किसान भाइयों, अगर आपके सरसों के पौधे का ग्रोथ रुक गई हो, टहनियों का विकास कम हो रही हो और फूल कम लग रही हो, अगर आपके सरसों के पौधे में फूल कम लगेगी तो आपके सरसों में फलियां भी कम बनेगी, जिस कारण हमारे सरसों के उत्पादन में भारी गिरावट भी आ सकती है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इसका कारण क्या है और इसका उपाय कैसे करेंगे ताकि आपको सरसों की एक अच्छी पैदावार मिल पाए। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी क्या है सरसों की खेती के बारे में आपको एक अच्छी जानकारी मिल पाएगी। तो नमस्कार किसान भाइयों, मैं प्रणव फिर से आपके अपने चैनल pranav Krishi kendra में स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ एवं कुशल मंगल से होंगे। किसान भाइयों, अगर आप सरसों की बुआई करते समय डीएपी या npk की मात्रा कम दिए या नहीं दिए हो तो इसी कारण आपके पौधे का ग्रोथ रुक गई है, टहनियों का विकास कम हो रही है और फूल भी कम लग रही है। तो किसान भाइयों, अगर आपके भी फसल में पौधे की ग्रोथ रुक गई हो, टहनियों का विकास कम हो रही हो या फूल कम लग रही है तो आपको घबराने की कोई बात नहीं। इससे बचने के लिए क्या करेंगे, जब आपके सरसों के फसल में फूल आई हो या फूल आने से पहले npk 19-19 का प्रति एकड़ एक केजी के दर से स्प्रे करेंगे। npk 19-19 का एक केजी को 180 से 190 लीटर पानी में घोलकर उसके बाद ही प्रति एकड़ स्प्रे करेंगे। अगर पानी की मात्रा कम देंगे तो सरसों की पत्ती को भी जला सकती है, इसलिए आपको पानी की मात्रा को कम नहीं करना है। और एक बात किसान भाइयों, जब आपके सरसों के फसल में फलियां बन जाए उस समय आप npk 19-19 का स्प्रे नहीं करेंगे। अगर फलियां बनने के बाद स्प्रे करते हैं तो फलियों को सफ़ेद करके खराब कर सकती है, इसलिए आपको ध्यान रखने, ध्यान रखना है कि जब आपके सरसों के फसल में फलियां बन जाए उस समय आप npk 19-19 का स्प्रे नहीं करेंगे। तो किसान भाइयों, आशा करता हूं आपको एक सरसों की खेती के बारे में एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने साथी किसान भाइयों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पे नए विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, मैं जब भी फसल संबंधित कोई भी नया वीडियो लाऊंगा उसका नोटिफिकेशन सीधा आपके पास आ सके। धन्यवाद किसान भाइयों।